हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है मैनेजमेंट थॉट्स को लेकर के। ये मैनेजमेंट की फर्स्ट क्लास है, इसलिए सबसे बेसिक और मैं कहूँगी जो रूट है मैनेजमेंट की, उस टॉपिक से हम इसको स्टार्ट कर रहे हैं। तो मैनेजमेंट थॉट्स का बेसिकली मतलब क्या है, करने वाले तो हम वैसे इसमें बहुत सारे इसको लेकर के एमसीक्यू हैं, पर फर्स्ट क्लास होने की वजह से कुछ थोड़े कम एमसीक्यूज़ यहाँ पर हैं और मैं थोड़ा सा एक बार कंसेप्ट को क्लियर करते हुए चलूँगी साथ के साथ। ये क्विक रिवीजन है मैनेजमेंट थॉट्स को लेकर के। मैनेजमेंट थॉट्स बेसिकली उन सभी एक तरीके से मैं कह सकती हूँ प्रोफेशन मैनेजमेंट मैनेजर्स के बारे में है जिन्होंने मैनेजमेंट की रूट्स को डेवलप किया है। तो जो सबसे पहले कंसेप्ट मैनेजमेंट का आया था वो था हमारा क्लासिकल अप्रोचेस। मैनेजमेंट थॉट के अंदर हम तीन तरीके की अप्रोचेस को पढ़ेंगे। सबसे पहली हमारी अप्रोच है क्लासिकल अप्रोच, देन हमारी नेक्स्ट है नियो क्लासिकल अप्रोच और उसके बाद हमारी लास्ट अप्रोच है मॉडर्न अप्रोच। बहुत इजी और बहुत शॉर्ट फॉर्म में मैंने यहाँ लिखा है ताकि एमसीक्यू करते वक्त किसी को भी दिक्कत ना हो, रिवीजन भी क्विकली हो जाए। तो सबसे पहले जो है हमारी क्लासिकल थॉट्स, उसके अंदर हमने तीन थॉट्स के बारे में बात करनी है या तीन अप्रोचेस के बारे में बात करनी है। सबसे पहली है हमारे पास जी मैक्स वेबर की अप्रोच। सबसे पहली अप्रोच किसकी है यहाँ पर? मैक्स वेबर की अप्रोच। मैक्स वेबर ने जो अपनी अप्रोच दी थी वो अप्रोच है हमारी यहाँ पर ब्यूरोक्रेटिक मैनेजमेंट अप्रोच। कौन सी अप्रोच है? Bureaucratic management approach. सबसे पहली अप्रोच देने वाला बंदा यहाँ पर मैक्स वेबर है। उसने जो अपनी अप्रोच दी है उसका नाम है ब्यूरोक्रेटिक अप्रोच और वो अप्रोच हमारी आई थी 1910 यानी कि 1910 के अंदर। जो हमारी ब्यूरोक्रेटिक अप्रोच है ये बहुत ही ज़्यादा, ये उस टाइम पीरियड की बात है जब वर्ल्ड वॉर हमारा जो सेकंड का टाइम फेज चल रहा था, बिल्कुल ही प्रोडक्टिविटी की तरफ सिर्फ ध्यान, वर्कर्स को एज हम वो ऐसे ट्रीट करते थे कि जो हमारे वर्कर्स हैं वो जस्ट मशीन है, उनसे मैक्सिमम प्रोडक्शन करवानी है, मैक्सिमम काम करवाना है। और पूरे तरीके से ये जो हमारी ब्यूरोक्रेटिक अप्रोच है ये वाली, ये पूरे तरीके से हमारे आ, इस फिनोमिना पे थी कि हमारे वर्कर्स तो मशीन है जी, उनसे हमने मैक्सिमम आउटपुट ले लेना है, ठीक है। और यहाँ पर पूरे तरीके से रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो करना, और एक हम ये कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा ही इसमें high level of book keeping पर, चीज़ों को लिखने पर, रिकॉर्ड मेंटेन करने पर ध्यान दिया जाता था। तो ये थी हमारी ब्यूरोक्रेटिक मैनेजमेंट की अप्रोच जो कि मैक्स वेबर ने 1910 में दी है, और ये पूरे तरीके से हमारे प्रोडक्शन ओरिएंटेड थी, लेबर ओरिएंटेड बिल्कुल भी नहीं थी। इतनी भी बात अगर कर लेंगे तो बहुत सारे एमसीक्यू आपके क्लियर हो सकते हैं। जो हमारी नेक्स्ट अप्रोच है वो है हमारी साइंटिफिक मैनेजमेंट की अप्रोच जो 1940 के अंदर हमारे एफ डब्ल्यू टेलर ने दी थी। जो ब्यूरोक्रेटिक अप्रोच है उसका टाइम पीरियड कई कई जगह पे एटीज़ में, एटीज़ एंड भी दिखा रखा है, कहीं पे नाइन्टीज़ की इनिशियल भी दिखा रखा है, दोनों ही दिखा रखे हैं। बट जहाँ से मैंने एक बार इसको कंफर्म किया है वहाँ पर 1910 इसका टाइम पीरियड दे रखा है।
तो उसी रेफरेंस से अभी हम यहाँ पर 1910 टाइम को लेकर के चलेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास जो साइंटिफिक मैनेजमेंट, इसमें पूरी तरीके से वर्क को साइंटिफिक करने के ऊपर जोर दिया गया था और इसको देने वाले थे हमारे एफ डब्ल्यू टेलर। नाइनटीन फोर्टीज़ में ही हमारी आई थी। इसके अंदर काफ़ी सारे प्रिंसिपल है और एफ डब्ल्यू टेलर को फादर ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट कहा जाता है। इनका कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा है एफ डब्ल्यू टेलर और जो हमारे नेक्स्ट है हेनरी फेयोल उनका। पर अभी हमने सिर्फ एक बेसिक पॉइंट पढ़ना है कि जो हमारी क्लासिकल अप्रोच है उसके अंदर पहली थी ब्यूरोक्रेटिक अप्रोच, जिसे मैक्स वेबर ने दिया था, नाइनटीन टेन में दिया था, क्योंकि फर्स्ट क्लास में आप इतना भी अच्छे से कर लें तो बहुत बढ़िया रहेगा। और जो हमारी सेकंड अप्रोच है वो है साइंटिफिक मैनेजमेंट की अप्रोच, जिसे एफ डब्ल्यू टेलर ने दिया था और कब दिया था जी, एटीन नाइनटीन फोर्टी में। नेक्स्ट हमारी जो अप्रोच है एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट की अप्रोच, यहाँ पर बहुत ज़्यादा एडमिनिस्ट्रेशन के वर्क के ऊपर ध्यान दिया गया था और इसे दिया था हमारे हेनरी फेयोल ने और ईयर था वो भी स्टिल 1940, इसको कहीं कहीं 1945 भी दे रखा है, नो मैटर 1940 आप याद कर लीजिए क्योंकि मैक्सिमम बुक्स में यही दे रखा है। तो क्लासिकल अप्रोच इसी के साथ खत्म हो जाती है। क्लासिकल अप्रोच में कितनी अप्रोचेज हैं, थ्री अप्रोचेज हैं। ब्यूरोक्रेटिक मैनेजमेंट पूरा एक लेक्चर अलग से और एमसीक्यू आपको अलग से प्रोवाइड करवाए जाएंगे। ब्यूरोक्रेटिक मैनेजमेंट मैक्स वेबर के वर्क के ऊपर बहुत ही ज़्यादा उसका वर्क है 1910 में और एक तरीके से उसने शुरू किया मैनेजमेंट को, तो उसका ये सारा काम है। जो सेकंड है वो है scientific management, F W Taylor ने 1940 में। इनके वर्क को तो अगर आप करने लगे तो ये ख़त्म ही नहीं हो सकता, इतना ज़्यादा इनका वर्क है, इनकी इतनी ज़्यादा बुक्स हैं जिसके अंदर हम इनके पढ़ेंगे और बहुत जल्दी इसके भी एमसीक्यू आपके पास आएंगे। नेक्स्ट है एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट, जो कि हेनरी फेयोल ने 1940 में दी है। इसके साथ हमारी क्लासिकल अप्रोच ख़त्म हो जाती है। तो ले देखिए 1910 से लेकर के नाइनटीन थर्टी फोर्टीज़ तक चली। जो हमारी नेक्स्ट अप्रोच आ रही है वो है हमारी नियो क्लासिकल अप्रोच। कौन सी अप्रोच है वो हमारी नियो क्लासिकल अप्रोच। जो नियो क्लासिकल अप्रोच है उसके टू पार्ट्स हैं और नियो क्लासिकल से आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर जो क्लासिकल चीज़ें हैं, जो ये क्लासिकल फिनोमिना थे कि काम करवाओ लेबर से, बार बार लेबर को फोर्स करना, काम करवाओ, प्रोडक्टिविटी प्रोडक्टिविटी, इन्हीं पे जोर था। नियो क्लासिकल में कुछ बदलाव आया और नियो क्लासिकल जो हमारी अप्रोच है वहाँ पर ह्यूमन बींग्स को, ह्यूमंस को कुछ समझा जाने लगा, उनकी फीलिंग्स को समझा जाने लगा। बहुत बढ़िया कंसेप्ट है, बहुत डिटेल में करने के कंसेप्ट हैं। अभी हम सिर्फ इसका एक इंट्रोडक्शन लेकर के चलेंगे जिससे आपके, मैं कहती हूँ, मैक्सिमम एमसीक्यू निकल जाएंगे। नियो क्लासिकल अप्रोच के अंदर से पहला क्वेश्चन तो यही आता कि इसके अंदर कौन-कौन सी अप्रोचेस हैं। तो पहली अप्रोच इसके अंदर आ रही है ह्यूमन रिलेशनशिप की अप्रोच, जिसे एल्टन मायो ने दिया 1930 में। बहुत ही इनका अच्छा काम है। इन्होंने एक, मैं ये कह सकती हूँ कि एक पर्टिकुलर लिमिटेड 23,000 वर्कर पर इतने कमाल की स्टडी इन्होंने करके दिखाई और उन्होंने ये साबित कर दिया कि जो एक हमारा वर्कर है उसको दूसरे वर्कर के साथ रिलेशन बना करके और एक अच्छी तरीके से हार्मनी सेट करके जब वो काम करते हैं तो उनकी प्रोडक्टिविटी बेहतरीन तरीके से बढ़ती है। तो उनके ऊपर इनका वर्क है, इनके वर्क को पूरा हम एक क्लास में अलग से करेंगे और बहुत इंटरेस्टिंग इनका वर्क है।
नेक्स्ट है हमारे पास ह्यूमन बिहेवियर की अप्रोच, जिसको हमारे दिए, हमारे जो देने वाले मेन थे ह्यूमन बिहेवियर का, वो है अब्राहम मास्लो, हर्बर्ट साइमन और इसके अलावा बहुत सारे और हैं जिन्होंने ह्यूमन बिहेवियर को समझने के लिए कंट्रीब्यूट किया है। इसकी जो स्टार्टिंग है वो 1945, 1950 से स्टार्ट हो चुकी थी इसकी भी स्टार्टिंग, और इनका भी जो मेन मोटिव था, वो जो मेन कंसर्न था, वो हमारा यही था कि हमने कैसे भी करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको मोटिवेट रखना है एक तरीके से। तो ये थी हमारी नियो क्लासिकल अप्रोचेस। और नियो क्लासिकल के बाद थर्ड हमारी अप्रोच आ रही है मॉडर्न अप्रोच। मॉडर्न अप्रोच के थ्री पार्ट है, क्वांटिटेटिव अप्रोच जिसके अंदर हम पूरी तरीके से क्वांटिटीज़, ऐसे मेथड्स, न्यूमेरिकल तरीके और जो आपकी क्वांट एनालिसिस होता है जिसको हमारा एक अलग से सब्जेक्ट होता है एमबीए के अंदर, उसको हम पढ़ते हैं। वो आया था हमारा नाइनटीन सिक्सटीज़ में और इसको देने वाले थे चर्चमैन। उनका मैं नाम यहाँ पर ऐड करना भूल गई हूँ, पर उनका नाम था चर्चमैन। चर्चमैन की ये मेन हमारा अप्रोच जो दी थी वो किसने दी है? चर्चमैन ने दी है नाइनटीन सिक्सटीज़ में। नेक्स्ट है हमारे पास सिस्टम अप्रोच जिसको लुडविक वॉन ने दिया है 1970 में। सिस्टम अप्रोच अपने आप में ही एक ऑर्गेनाइजेशन को क्लासीफाई करने का तरीका है जिसमें हम कहते हैं कि ये या तो क्लोज सिस्टम हो सकती है हमारी ऑर्गेनाइजेशन या एक ओपन सिस्टम हो सकता है हमारी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। और वो जो क्लोज ओपन सिस्टम है, जब हम इस तरीके के वर्ड्स को यूज़ करते हैं इसके अंदर कि अगर आप वन प्लस वन करें तो यहाँ पर इलेवन हो जाने वाला है, मीन साइनर्जी की बात करते हैं सिस्टम के अंदर। ये नाइनटीन सेवेंटीज़ में आई हुई हमारी अप्रोच है मैनेजमेंट को लेकर के। नेक्स्ट है हमारी अप्रोच कंटीजेंसी अप्रोच। कौन सी है? कंटीजेंसी अप्रोच। कंटीजेंसी अप्रोच 1980s में आई है। इस अप्रोच में वो कहते हैं कि कोई भी एक बेहतरीन तरीका नहीं होता किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का। हमारे पास कई सारे जो किसी भी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन अवेलेबल होते हैं, तो हमें उन अवेलेबल सॉल्यूशंस के अंदर से एक बेस्ट को यूज़ करना है। हर सिचुएशन के हिसाब से एक नया हमने सॉल्यूशन ढूंढ के लाना है, हर प्रॉब्लम पर एक नया सॉल्यूशन ढूंढ कर आते हैं, क्योंकि हर प्रॉब्लम पहले वाली प्रॉब्लम से कुछ ना कुछ डिफर होती है। तो ये थी हमारी कंटीजेंसी अप्रोच। इसके अलावा अदर्स कुछ और भी अप्रोचेज हैं जो मॉडर्न एरा में आती रहती हैं। तो अभी हमने थोड़ा सा बैकग्राउंड इसका डिस्कस किया और अब बैकग्राउंड को डिस्कस करने के बाद हम आते हैं इसके एमसीक्यू के ऊपर। तो देखिए सबसे पहला हमारा और सबसे बेसिक एमसीक्यू जो मैंने जानबूझकर पहले नीचे नहीं बताया कि ये जो मैनेजमेंट की हमने थ्री वो पढ़ी है कि सबसे पहले क्लासिकल, फिर नियो क्लासिकल, फिर मॉडर्न, इसको इन थ्री पार्ट्स में, इन थ्री कैटेगरीज में बांटा किसने है? तो इसको इस थ्री कैटेगरीज में बांटने वाले थे हमारे हर्बर्ट जी हिक्स। क्या नाम था उनका? हर्बर्ट जी हिक्स। तो इसे याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट है who coined the term scientific management. अभी हमने पीछे किया कि साइंटिफिक मैनेजमेंट मैनेजमेंट के काम को करने का, एक ऑर्गेनाइजेशन के काम को करने का एक साइंटिफिक तरीका किसने खोज कर निकाला? फटाफट से सोचिए, अभी अभी हमने ये बात की है साइंटिफिक मैनेजमेंट किसने दी है और किसके अंदर आती है। पहले तो ये जवाब दीजिए कि साइंटिफिक मैनेजमेंट किसके अंदर आती है। आपके ऑप्शंस क्या है मैं आपको साथ साथ बताती हूँ। क्लासिकल में आती है, नियो क्लासिकल में आती है, मॉडर्न में आती है या नन। पहले आप मेरे जो अभी मैं पूछ रही हूँ उस सवाल का जवाब दीजिए। दोबारा से सुनिए, जो आपकी साइंटिफिक मैनेजमेंट है वो किस चीज़ का पार्ट है? साइंटिफिक मैनेजमेंट किसमें आती है? हमने अभी देखा हर्बर्ट जी हिक्स ने मैनेजमेंट को, मैनेजमेंट के थॉट्स को स्टेजेस में बांटा है, जिसमें मैंने आपको बताया थ्री स्टेजेस में उन्होंने बांटा है उसको। पहला उन्होंने बोला नियो क्ला-, क्लासिकल, दूसरा बोला नियो क्लासिकल, तीसरा उन्होंने बोला मॉडर्न। यहाँ वो पूछ रहे हैं साइंटिफिक मैनेजमेंट किसने दिया, पर उससे पहले एक क्वेश्चन आ रहा है कि साइंटिफिक मैनेजमेंट किसका पार्ट है, क्लासिकल का, नियो क्लासिकल का या मॉडर्न का? इसका करेक्ट आंसर कौन सा है बताइए जल्दी जल्दी से। अभी आपने पीछे पढ़ा भी है थोड़ी देर पहले, भूल नहीं सकते आप इतनी जल्दी। तो उसका करेक्ट आंसर होता है क्लासिकल। किसी को अभी भी कंफ्यूजन हो तो पीछे वीडियो करके उसे देख लीजिएगा। पर क्लासिकल के अंदर क्या सिर्फ एक आता है, क्या साइंटिफिक मैनेजमेंट आता है? नहीं, क्लासिकल के अंदर से साइंटिफिक मैनेजमेंट नहीं आता। क्लासिकल के अंदर भी तीन फर्दर पार्ट हैं, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। स्टेजेस ऑफ मैनेजमेंट के थ्री पार्ट होते हैं, सबको अच्छे से पता है। अब क्लासिकल पता है, नियो क्लासिकल पता है और मॉडर्न पता है। अब क्लासिकल के अंदर भी तीन पार्ट हैं। सबसे पहला ब्यूरोक्रेटिक, फिर हमारा साइंटिफिक मैनेजमेंट और तीसरा हमारा, सोचिए जल्दी से, ब्यूरोक्रेटिक मैनेजमेंट, साइंटिफिक मैनेजमेंट और तीसरा कौन सा है? ये आपको मुझे ही बताना पड़ेगा, लेकिन एंड में सोचते रहिए उसको क्योंकि भूलना नहीं है, अभी अभी हमने पढ़ा है। तो ये क्वेश्चन का आंसर दीजिए, who coined the term scientific management? Scientific management को किसने कॉइन किया है? And the correct answer is F W Taylor. किसने किया है? F W Taylor. Next देखिए क्वेश्चन एफ डब्ल्यू टेलर से ही रिलेटेड है। F W Taylor important writing includes, ये थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि इसके फॉर्मेट में दिक्कत आ गई है। पहला ऑप्शन है, मैं बोल देती हूँ शॉप मैनेजमेंट, दूसरा ऑप्शन है प्रिंसिपल ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट, तीसरा है इसका बोथ और फोर्थ है इसका नन। वैसे तो ये प्रिंसिपल ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट देखते ही आपको लग रहा होगा कि हाँ हाँ हमारा तो ठीक हो गया, हमने अभी ऊपर यही बात की है, बट शॉप मैनेजमेंट भी एफ डब्ल्यू टेलर ने ही दिया है, तो इसका करेक्ट आंसर है बोथ। नेक्स्ट देखिए, अब पूरा एफ डब्ल्यू टेलर ने और क्या क्या दिया उसके लिए आपको नेक्स्ट वीडियो तक का वेट करना पड़ेगा। एल्टन मायो ने कंट्रीब्यूट किया है थॉट, कंट्रीब्यूट किया है मैनेजमेंट के थॉट में, वो क्या कंट्रीब्यूशन है एल्टन मायो का? क्या वो कंट्रीब्यूशन ह्यूमन रिलेशंस को लेकर के है? पहले एक बार बताइए एल्टन मायो हमारे आए कहाँ थे? यहाँ देखिए ज़रा, ये हमने नियो क्लासिकल पढ़ा। नियो क्लासिकल के अंदर हमने ह्यूमन रिलेशन पढ़ा, जिसे एल्टन मायो ने दिया था। ह्यूमन बिहेवियर पढ़ा, जिसको Abraham Maslow, Herbert Simon etcetera थे। किसका पार्ट आ रहा है ये? नियो क्लासिकल के अंदर। नियो क्लासिकल से पहले क्लासिकल थी, उसके बाद क्या थी? मॉडर्न थी। समझ आया ये वाला पॉइंट अच्छे से? I think so आ रही है ना बात समझ आप लोग को? नेक्स्ट देखिए, एल्टन मायो ने क्या कंट्रीब्यूट किया है? क्या उन्होंने ह्यूमन रिलेशन को लेकर के कंट्रीब्यूट किया है? क्या उन्होंने नॉन इकोनॉमिक रिवॉर्ड को लेकर के कंट्रीब्यूट किया है? क्या एक सोशल मैन इस तरीके की उन्होंने कोई बात की है या ऑल? सोचिए ज़रा, जो एल्टन मायो है उन्होंने मैनेजमेंट में कंट्रीब्यूट किया है, किस चीज़ में उनका कंट्रीब्यूशन है? क्या ह्यूमन रिलेशन अप्रोच के अंदर उनका कंट्रीब्यूशन है? क्या उनका कंट्रीब्यूशन नॉन इकोनॉमिक रिवॉर्ड्स को लेकर के है? क्या उन्होंने मैन को एक सोशल बीइंग कहा है या ऑल? इसका करेक्ट आंसर है ऑल। नेक्स्ट देखिए, who is the father of human relation approach? Human relation approach के फादर कौन है? Wait a second, human relation approach के फादर कौन है? The father of the human relation approach is again Elton Mayo. कौन है ये? एल्टन मायो। क्योंकि उन, उनका जो वर्क है, उन्होंने लगभग 23,000 अपने वर्कर्स के ऊपर उन्होंने काम किया और उन्होंने इन 23,000 वर्कर के आपस के रिलेशनशिप्स को लेकर के काम किया। तो कौन है इसके अंदर हमारे father of the human relation approach is Elton Mayo. Next देखिए, एल्टन मायो ने अपना एक हार्थोर्न एक्सपेरिमेंट किया वर्कर्स के ऊपर। वो कहाँ किया उन्होंने? उस जगह का क्या नाम था? उस कंपनी का क्या नाम था? Eastern, Western Electric Company, Eastern Electric Company, General Electric Company या इंडियन इलेक्ट्रिक कंपनी? उसका करेक्ट आंसर है हमारा ईस्टर्न इलेक्ट्रिक कंपनी। कौन है उसका correct answer? Eastern Electric Company. Next देखिए, जो बिहेवियर साइंस अप्रोच है इज़ अ पार्ट ऑफ, जो हमारी बिहेवियर साइंस की अप्रोच है, बिहेवियर साइंस की देख के चलिए, वो किसका पार्ट है? क्लासिकल में क्या होता है? प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्टिविटी एंड प्रोडक्टिविटी, सिर्फ काम पर ध्यान, ठीक है। बिहेवियर को कहाँ समझा गया? क्या मॉडर्न में समझा गया? मॉडर्न के अंदर तो क्या हम क्या कर रहे हैं? मॉडर्न के अंदर तो हम न्यूमेरिकल पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। हम अपने डेटाबेस से लेकर के डेटाबेस से डाटा लेते हैं और उससे हम अपना नेक्स्ट सोच कर चलते हैं कि इससे हम क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं, तो उसका फोकस तो इस पर है। लेकिन जो हमारी नियो क्लासिकल अप्रोच थी उसका फोकस किसके ऊपर था? ह्यूमंस के ऊपर था। नेक्स्ट देखिए, the statement it all depend upon, जो ये स्टेटमेंट गिवन है कि हर चीज़ जो हमने करनी है वो डिपेंड करती है उस वक्त की सिचुएशन पर। एक मैनेजर क्या करेगा, डिपेंड करता है उसको उस वक्त की सिचुएशन पर। This approach is contingency approach, this approach is contingency approach. Next video में आपको उसी के नीचे भी मैं कुछ इसका कंटेंट आपका प्रोवाइड करवाऊंगी, ट्राई करूंगी अपना मैक्सिमम। नेक्स्ट, Who is the father of bureaucratic approach? अब यहाँ नीचे आंसर ही है कि who is the father of the bureaucratic approach. तो देखिए ज़रा, who is the father of bureaucratic approach? The father of the bureaucratic approach. वैसे ब्यूरोक्रेटिक अप्रोच कौन सी अप्रोच है? ये क्लासिकल है, ये नियो क्लासिकल है या ये मॉडर्न है? इन तीनों में से भी ज़रा बताइए, ये अप्रोच हमारी कौन सी है, क्लासिकल, नियो क्लासिकल या फिर मॉडर्न? जल्दी से जवाब दीजिए। जो ये हमारी अप्रोच है, ये हमारी अप्रोच होती है जो हमारी ब्यूरोक्रेटिक अप्रोच है, सबसे फर्स्ट अप्रोच है, मैक्स वेबर की दी हुई है। 1910 में ये हमारी अप्रोच आई थी और ये इस अप्रोच का नाम क्या, आ, किसके अंदर आती है? ये क्लासिकल के अंदर। किसके अंदर आती है ये वाली हम अप्रोच हमारी? क्लासिकल मैनेजमेंट के, सॉरी क्लासिकल के अंदर। नेक्स्ट देखिए tenth question, neo classical approach include, कि हमारी जो नियो क्लासिकल अप्रोच है वो किस चीज़ को इंक्लूड करती है। इसके साथ फटाफट से क्विक रिवीजन मार लेते हैं अपने इन पॉइंट्स का, ताकि इन्हें ना भूलें। सबसे पहले जो मैनेजमेंट है वो थ्री पार्ट में डिवाइड है मैनेजमेंट की थॉट। जो पहला पार्ट है क्लासिकल है, दूसरा उसका नियो क्लासिकल है, तीसरा उसका मॉडर्न है। जो पहला है क्लासिकल वो फर्दर थ्री पार्ट में डिवाइड होता है। कौन कौन से हैं वो हमारे फर्दर बटे हुए थ्री पार्ट्स? पहला है ब्यूरोक्रेटिक, फिर है साइंटिफिक, फिर है हमारा जनरल मैनेजमेंट, पहले पूछा भी था मैंने आपसे। नियो क्लासिकल भी दो पार्ट में डिवाइड है, बिहेवियर पहले तो हमने लोगों का करना है, ह्यूमन बिहेवियर से रिलेटेड है उसके अंदर जो अप्रोचेस हैं। नेक्स्ट है हमारी मॉडर्न अप्रोचेज, वो वैसे तो थ्री हैं पर उसके अलावा अदर्स भी हो सकती हैं, जिसके अंदर हमारा आता है क्वांटिटेटिव, क्वांट जिसको हम बोलते हैं, क्वांट मैनेजमेंट जिसको हम बोलते हैं। फिर हमारा आता है सिस्टम मैनेजमेंट, फिर लास्ट हमारा आता है कंटीजेंसी मैनेजमेंट। ये क्या कह रहा है कि नियो क्लासिकल मैनेजमेंट के अंदर क्या चीज़ आनी चाहिए जो दिए गए ऑप्शन हैं उन सब में से। तो नियो क्लासिकल अप्रोच के ऑप्शन गिवन क्या क्या है हमें यहाँ पर? बिहेवियर साइंस का अप्रोच, क्या वो नियो क्लासिकल है? नेक्स्ट है हमारे पास scientific management, is this neo classical approach? Administrative management, क्या ये नियो क्लासिकल अप्रोच है? और थर्ड है, फोर्थ है हमारा कंटीजेंसी अप्रोच, क्या ये नियो क्लासिकल अप्रोच है? तो इसका आंसर तो है भाई first, bureaucratic, it is neo classical. साथ साथ सबको बताते हैं, scientific is classical, administrative is classical, general management या एडमिनिस्ट्रेटिव ये दोनों सेम चीज़ होती है, और कंटीजेंसी हमारी मॉडर्न। तो अभी फ़िलहाल इसको यहीं पर हम स्टॉप करते हैं, दोबारा से इसे पढ़िएगा, ज़रूर लिख लीजिएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग से हमारे एम सी क्यूज़ हैं। Thank you.